Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग मनोविज्ञान का अर्थ, कार्यात्मकवाद या प्रकारवाद, संरचनावाद, मनोविश्लेषणवाद, गिस्टाल्टवाद, इन सभी के बारे में पढ़ेंगे, जो सभी शिक्षक भर्ती के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। सभी शिक्षक भर्ती में इसमें दो या तीन नंबर इससे ज़रूर आप लोगों के पक्के हो जाएँगे। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। अब देखो यहाँ पे पहला पॉइंट दिया गया है मनोविज्ञान का अर्थ के बारे में, मीनिंग ऑफ साइकोलॉजी। पहला पॉइंट यहाँ पे है, मनोविज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जो प्राणियों के व्यवहार एवं मानसिक तथा दैहिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। शब्द मनोविज्ञान का पहला प्रयोग अक्सर जर्मन दार्शनिक रुडोल्फ गोकेल से जोड़ा जाता है। अब क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा यहाँ पे कि जो है मनोविज्ञान शब्द का पहला प्रयोग किसने किया था, तो रुडोल्फ गोकेल ने किया था। और किस देश के निवासी थे, तो जर्मनी के निवासी थे। और मनोविज्ञान में किस किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है, तब आंसर हो जाएगा कि मनोविज्ञान में प्राणियों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। और किस प्रकार का व्यवहार, मानसिक हो या फिर दैहिक प्रक्रियाएं हों, मनोविज्ञान में इन चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट है, मनोविज्ञान शब्द अंग्रेजी के शब्द साइकोलॉजी का हिंदी रूपांतरण है। अंग्रेजी शब्द साइकोलॉजी की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द साइकोलॉजिया से हुई है। अब बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा गया कि जो साइकोलॉजी कौन सी भाषा का शब्द है, तो आंसर हो जाएगा लैटिन भाषा का। साइकोलॉजिया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1506 ईस्वी में मार्को मॉर्लिक ने सर्वप्रथम अपनी पुस्तक साइकोलॉजिया डे रासने एनिमा ह्यूमन में प्रयोग किया। अगर बात की जाए यहाँ पे मनोविज्ञान शब्द की, तो मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग किया था जर्मन दार्शनिक जो थे रुडोल्फ गोकेल। और साइकोलॉजिया शब्द की बात की जाए तो मार्को मॉर्लिक ने सबसे पहले प्रयोग किया था साइकोलॉजिया डे रासने एनिमा ह्यूमन जो उनकी पुस्तक है। उसके बाद अगला पॉइंट है, साइकोलॉजिया शब्द दो शब्दों साइकी प्लस लॉगिया के मेल से बना है, जिसमें साइकी का अर्थ है सोल अर्थात आत्मा तथा लॉगिया का अर्थ है स्टडी अर्थात अध्ययन करना। इस प्रकार साइकोलॉजी शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या हो गया, आत्मा का अध्ययन करना। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो है साइकोलॉजी शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो आत्मा का अध्ययन करना है।
उसके बाद अगला पॉइंट है, मनोविज्ञान वह शैक्षिक व अनुप्रयोगात्मक विद्या है या फिर विधा है जो प्राणी, मनुष्य हो या फिर पशु हो, के मानसिक प्रक्रियाओं, अनुभवों तथा वक्तव्य अवक्तव्य दोनों प्रकार के व्यवहारों का एक क्रमबद्ध तथा वैज्ञानिक अध्ययन करती है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है, दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि मनोविज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जो क्रमबद्ध रूप से प्रेक्षणीय व्यवहार प्रेक्षणीय व्यवहार का अध्ययन करता है तथा प्राणी के भीतर के मानसिक एवं दैहिक प्रक्रियाओं जैसे चिंतन, भाव आदि तथा वातावरण की घटनाओं के साथ उनका संबंध जोड़कर अध्ययन करता है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि मनोविज्ञान में किन किन चीज़ों का अध्ययन किया जाता है, तो ये सारे पॉइंट याद रखने हैं। चिंतन हो गया, भाव हो गया, वातावरण हो गया, या फिर मनुष्य के वक्तव्य या फिर अवक्तव्य जो प्रक्रियाएं हैं, दैहिक हो या फिर मानसिक प्रक्रिया हो, इन सभी चीज़ों का मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है। अगला पॉइंट है, जैसे जैसे मनोविज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिक ज्ञान की वृद्धि हुई, वैसे वैसे मनोविज्ञान को आत्मा के स्थान पर मन का विज्ञान के रूप में परिभाषित किया। इनके अनुसार मनोविज्ञान का संबंध प्राणियों की मानसिक क्रियाओं एवं दशाओं का अध्ययन करने से है। इसके पश्चात इसे अनुभूति का अध्ययन करने वाला विज्ञान माना गया। सब अब कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मनोविज्ञान को सर्वप्रथम कौन सा विज्ञान माना गया था, तो आत्मा का विज्ञान माना गया था। और प्रेजेंट टाइम में जो मनोविज्ञान है वो किस प्रकार जो है विज्ञान है, मतलब किस प्रकार के व्यवहार जो है मतलब विज्ञान को धारण किए हुए, तो वह है व्यवहार का विज्ञान। क्या है? व्यवहार का विज्ञान जो है प्रेजेंट टाइम में मनोविज्ञान का अध्ययन किया जाता है, वह व्यवहार के विज्ञान के रूप में अध्ययन किया जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट है, इस परिभाषा को नकारते हुए सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक विलियम वुंट ने इसे चेतन अनुभूतियों का अध्ययन करने वाला विज्ञान अथवा संक्षेप में चेतना का विज्ञान बताया। अब क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि चेतना का विज्ञान मनोविज्ञान को किसने बताया था, तो विलियम वुंट ने बताया था।
उसके बाद पॉइंट है, यही नहीं, व्यवहारवादियों ने इसे व्यवहार का विज्ञान कहा। मनोविज्ञान के इस क्रमिक विकास पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक आर एस वुडवर्थ ने लिखा है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा को छोड़ा, फिर मस्तिष्क त्यागा, फिर अपनी चेतना खोई और अब वह एक प्रकार के व्यवहार को अपनाए हुए है। यह कथन जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बहुत ही बार पेपर में पूछा गया है। उसके बाद स्किनर ने मनोविज्ञान के बारे में कहा। स्किनर के अनुसार मनोविज्ञान जीवन की विभिन्न परिस्थितियों के प्रति प्राणी की प्रतिक्रियाओं का अध्ययन करता है। प्रतिक्रियाओं या व्यवहार से तात्पर्य प्राणी की समस्त प्रकार की प्रतिक्रियाओं, समायोजन, कार्य व्यापारों तथा प्रकाशनों से है। मनोविज्ञान व्यवहार और मानसिक प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। व्यवहार में हमारे सभी बाह्य अतिवादी कार्यों और प्रतिक्रियाएँ शामिल होती हैं, जैसे कि बोलना, चेहरे का भाव और प्रवृत्ति। उसके बाद पॉइंट है, मानसिक प्रक्रियाओं शब्द का अर्थ है हमारे मन की सभी यांत्रिक या फिर गुप्त छिपी हुई गतिविधि, जैसे सोच, भावना और याद रखना। व्यवहार में मानव व्यवहार तथा पशु व्यवहार दोनों ही सम्मिलित होते हैं। मानसिक प्रतिक्रियाओं के अंतर्गत संवेदन, अवधान, प्रत्यक्षण, सीखना, अधिगम, स्मृति, चिंतन आदि चीज़ें आती हैं। उसके बाद अगला पॉइंट है, वैज्ञानिक क्यों जानवरों और मनुष्यों दोनों में व्यवहार और मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करने के लिए शोधकर्ताओं को वैज्ञानिक तरीकों का पालन करना चाहिए। जब भी कोई व्यक्ति किसी को या कुछ भी देख सकता है तो हमेशा एक संभावना होती है कि पर्यवेक्षक केवल वह ही देखेंगे जो वह देखना चाहता है। मनोवैज्ञानिक इन संभावित पूर्वाग्रहों एवं दोषपूर्ण अवलोकन से बचने के लिए मनोविज्ञान का अध्ययन करने के लिए वैज्ञानिक पद्धति का उपयोग करते हैं।
अब यहाँ पे अगला पॉइंट है कार्यात्मकतावाद या फिर प्रकारवाद। हार्वर्ड विश्वविद्यालय 1870 के अंत में मनोविज्ञान में कक्षाएँ देने के लिए अमेरिका का पहला स्कूल था। इन वर्गों को हार्वर्ड के सबसे शानदार प्रशिक्षक विलियम जेम्स द्वारा पढ़ाया जाता था। अब क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि जो है मनोविज्ञान की कक्षाएँ देने वाला या फिर जिसमें से मनोविज्ञान पढ़ाई जाती थी, अमेरिका का पहला स्कूल कौन सा था? तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय था। और यहाँ के टीचर्स में से कौन थे? विलियम जेम्स थे। और कार्यात्मकतावाद या फिर प्रकारवाद का जनक भी इनको कहा जाता है, विलियम जेम्स को। उसके बाद अगला पॉइंट है, टिचनर एवं वुंट के विपरीत जेम्स अपने विश्लेषण में रोजमर्रा की जिंदगी में चेतना के महत्व में अधिक रुचि रखते थे। जेम्स ने ध्यान दिया कि कैसे मन लोगों को वास्तविक दुनिया में काम करने की अनुमति देता है। ये लोग कैसे अपने आसपास के वातावरण में काम करते हैं, खेलते हैं और अनुकूलन करते हैं। एक दृष्टिकोण जिसे उन्होंने कार्यात्मकता कहा था। उसके बाद अगला पॉइंट है, इस विषय पर उनकी व्यापक पाठ्य पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी जेम्स 1890 को इतनी शानदार ढंग से लिखा गया कि प्रतियां अब भी मुद्रण में हैं, मतलब उसको जो प्रतियां हैं अब भी छपती हैं और बिकती हैं। जो प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक थी 1890 में जो लिखी गई थी जेम्स के द्वारा। वे प्राकृतिक चयन के बारे में चार्ल्स डार्विन के विचारों से काफ़ी प्रभावित थे, जिसमें भौतिक लक्षण जो कि एक जानवर को अपने पर्यावरण के अनुकूल बनाने में मदद करते हैं और जीवित रहते हैं और उसे एक पीढ़ी से दूसरी तक आगे बढ़ाते हैं। अब यहाँ पे बताया गया है, यह ध्यान रखना दिलचस्प है कि जेम्स के शुरुआती विद्यार्थियों में से एक मैरी व्हाइटिन कॉलकिंस थी, जिन्होंने पीएचडी अर्जित करने के लिए हर कोर्स और आवश्यकता पूरी की थी, लेकिन हार्वर्ड विश्वविद्यालय की डिग्री से इनकार किया गया क्योंकि वह एक औरत थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हार्वर्ड विश्वविद्यालय की डिग्री उनको इसलिए नहीं मिली क्योंकि वह एक महिला थी।
उसके बाद पॉइंट है 1901 में एन इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी नामक पुस्तक लिखी और 1905 में वह अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी। वाशबर्न के विपरीत कॉकिन के एक प्रोफेसर और शोधकर्ता के रूप में सफल करियर के बावजूद कभी पीएचडी डिग्री नहीं प्राप्त कर पाई। अब ये सारी बातें किसके बारे में बताई जा रही हैं? जो मैरी व्हाइटिन कॉलकिंस थी। ये पुस्तक जो है एन इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। अब बात की जाए यहाँ पे संरचनावाद के बारे में। यद्यपि आधुनिक विद्या शाखा के रूप में मनोविज्ञान, जो पाश्चात्य विकास से एक बड़ी सीमा तक प्रभावित है, का इतिहास बहुत छोटा है। मनोविज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में एक अपेक्षाकृत नया विषय है, जो कि केवल एक सौ उनतालीस वर्ष पुराना है। यह वास्तव में अठारह में लेपजिंग, जर्मनी में एक प्रयोगशाला के रूप में शुरू हुआ। अब देखो यहाँ पे जो सन दिया गया है, ये गलत दिया गया क्योंकि जितने वर्ष होते जाएँगे तो ये सन बढ़ते जाएँगे। तो जब बुक छपी थी तब इसमें से एक सौ उनतालीस वर्ष लिखा था। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि जो है प्रयोगशाला, सबसे पहले जो प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? विलियम वुंट ने अठारह में जर्मनी के लिपजिंग शहर में की थी। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। इसी जगह विलियम वुंट एक फिजियोलॉजिस्ट ने मानव के अध्ययन के लिए सर्वप्रथम वैज्ञानिक सिद्धांतों को लागू करने का प्रयास किया। और विलियम वुंट कौन थे? ये एक फिजियोलॉजिस्ट थे। अब यहाँ पे बताया गया है, विलियम वुंट का मानना था कि चेतना बाहरी घटनाओं से अवगत होने की स्थिति विचारों, अनुभवों, भावनाओं और अन्य मूलभूत तत्वों में विभाजित हो सकती है। इस प्रयोगशाला में इन गैर भौतिक तत्वों का निरीक्षण करने के लिए छात्रों को अपने विचारों के बारे में वस्तुनिष्ठ सोचने के लिए सीखना था। उसके बाद बताया गया है, वुंट ने निष्पक्ष जांच और अपने स्वयं के विचारों और मानसिक गतिविधियों को मापन की इस प्रक्रिया को वस्तुनिष्ठ आत्मनिरीक्षण कहा। मनोविज्ञान की अवधारणा के लिए निष्पक्षता और मापन लाने के लिए यह वास्तव में पहला प्रयास था। और जो प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक इन्हीं को बोला जाता है, विलियम वुंट को।
अब उसके बाद है मनोविश्लेषणवाद। इसके जनक माने जाते हैं सिगमंड फ्रायड को कहा जाता है जनक इनका, इसका जो है मनोविश्लेषणवाद का। सिगमंड फ्रायड ऑस्ट्रिया में एक विख्यात चिकित्सक बन चुके थे जब संरचनावादी बहस में उलझे थे, प्रकार्यवाद विशेषज्ञता प्राप्त कर रहे थे और गिफ्टाल्टवादी बड़े चित्र की ओर देख रहे थे। उसके बाद अगला पॉइंट है यहाँ पे, फ्रायड के रोगियों को तंत्रिका संबंधी विकार थे, जिसके लिए फ्रायड और अन्य डॉक्टरों को कोई शारीरिक कारण नहीं मिल रहा था। इसलिए यह सोचा गया कि कारण मन में होना चाहिए और यही वह जगह थी जहाँ फ्रायड ने तलाश शुरू की। उन्होंने प्रस्तावित किया कि एक अचेतन मन है जिसमें हम अपने सभी डराने वाली आग्रह और इच्छाएँ दबा देते हैं। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि फ्रायड के रो, जो रोगी थे उनका जो है कौन सा विकार था, तो तंत्रिका संबंधी विकार था। और अचेतन मन के बारे में किसने बताया था सर्वप्रथम, तो सिगमंड फ्रायड ने। उसके बाद पॉइंट है, फ्रायड ने एक चिकित्सक प्रक्रिया विकसित की जिसे मनोविश्लेषण के रूप में जाना जाता है, जिसके अंतर्गत विस्मरण, अशुद्ध उच्चारण, मजाक एवं सपनों के विश्लेषण हमें अचेतन तक पहुंचाने के लिए साधन प्रदान करते हैं। उसके बाद बताया गया है, फ्रायड का अनुसरण करते हुए बाद में कई सिद्धांतकारों ने अपने विचार प्रतिपादित किए। इनमें से कुछ सिद्धांतकारों ने आरंभ में फ्रायड के साथ मिलकर काम किया, किंतु आगे चलकर उन्होंने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत की अपनी व्याख्या प्रस्तुत की। इन सिद्धांतकारों को नव मनोविश्लेषणवादी कहा गया। उसके बाद बताया गया यहाँ पे अल्फ्रेड एडलर ने अपने अध्ययनों में आत्म को उससे कहीं अधिक महत्व दिया है। एडलर ने रचनात्मक शक्ति, हीनता ग्रंथि, श्रेष्ठता ग्रंथि तथा जीवन शैली आदि प्रत्ययों की सहायता से व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन किया है और इन्होंने व्यक्तिगत मनोविज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। अब क्वेश्चन पूछा जाए कि व्यक्तिगत मनोविज्ञान के क्षेत्र में किसने जो है महत्वपूर्ण योगदान दिया, तो आंसर हो जाएगा एडलर ने।
उसके बाद है यहाँ पे फ्रायड के कुछ प्रसिद्ध अनुयायी कार्ल युंग, कारेन होरनाई और उनकी अपनी बेटी एना फ्रायड, ये सभी लोग इनके अनुयायी थे। एना फ्रायड ने मनोविज्ञान में ईगो मूवमेंट को शुरू किया, जिस आंदोलन ने व्यक्तित्व विकास के अध्ययन में सबसे प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक में से एक एरिक एरिक्सन का उत्पादन किया। उसके बाद है गेस्टाल्ट मनोविज्ञान। वर्टवाइमर और कई अन्य विचारकों ने एक नए परिप्रेक्ष्य गेस्टाल्ट मनोविज्ञान में संवेदना और धारण का अध्ययन करने का प्रयास किया। और जो गेस्टाल्ट मनोविज्ञान के जो जनक माने जाते हैं वो वर्टवाइमर माने जाते हैं और जिनके सहयोगकर्ता थे कर्ट लेविन और कोहलर और कोफका को माना जाता है। अब यहाँ पे बताया गया है गेस्टाल्ट एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ है एक संगठित पूर्ण या फिर विन्यास, जो कि उनके छोटो छोटे टुकड़ों की बजाय पूरे पैटर्न का अध्ययन करने पर केंद्रित है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया कि गेस्टाल्ट जो है कौन सी भाषा का शब्द है, जर्मन भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है संपूर्ण, किसी चीज़ को जो है संपूर्ण रूप से उसका अध्ययन करना। उसके बाद अब यहाँ पे बताया गया है, जैसे कि उदाहरण दिया गया है, जैसा कि एक संगीत की धुन को अलग-अलग स्वरों से बनाया जाता है, परंतु अलग-अलग स्वरों को अर्थपूर्ण तरीके से केवल एक दूसरे के साथ संबंध में ही समझा जा सकता है। इसलिए किसी भी परिप्रेक्ष्य या धारणा को केवल एक संपूर्ण घटना के रूप में ही समझा जा सकता है। इसलिए अरस्तु के परिचित वाक्य संपूर्ण अपने हिस्से के योग से अधिक होता है को गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों ने अपने आदर्श वाक्य के रूप में अपनाया था। अब अगला पॉइंट यहाँ पे बात की जाए, समग्राकृति या सूझ या फिर अंतर्दृष्टि के जन्मदाता जर्मन वैज्ञानिक मैक्स वर्टवाइमर या फिर वर्दिमर, कोहलर एवं कोफका माने जाते हैं। इसे गेस्टाल्ट सिद्धांत भी कहते हैं, जिसका अर्थ है आकर या समग्र। कोहलर एवं कोफका वर्टवाइमर के सहयोगी थे। 1950 ईस्वी में फ्रिट फ्रिट्ज पल्स ने गेस्टाल्ट मनोविज्ञान को मनोचिकित्सा की पद्धति के निर्माण में अपनाया था।